हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ShreeV Home Plans के इस न्यू वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हमारा आज का मॉडल। दोस्तों, जो हमारा आज का मॉडल होने वाला है ये होने वाला है 30 फीट बाय 35 फीट के अंदर, जिसमें कि आपको देखने को मिलने वाला है one bedroom, one kitchen, two separate toilet bathroom, one living room, porch area, separate toilet bathroom जो कि हमने घर से बाहर दिया गया है, और स्टेयरकेस। तो फिर चलिए हमारा आज का वीडियो शुरू करते हैं। पर वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम home design related video daily लाते रहते हैं। तो फिर चलिए हमारा आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, हमारे आज के इस मॉडल का फ्रंट एलिवेशन का लुक कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलने वाला है, जो फिर काफ़ी मॉडर्न और यूनिक यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। तो फिर चलिए यहाँ पे आपको फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट जैसे आप कहीं से भी आते हैं, यहाँ से आपको थ्री स्टेप्स देखने को मिल जाती हैं। और थ्री स्टेप्स के ठीक लेफ्ट साइड पे यहाँ पे हमने थोड़ा सा सिट आउट टाइप एरिया दिया गया है, जहाँ पे आप इजीली बैठ के अपने टाइम का यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। और साइड में ही हमने कुछ इस तरह से फ्लावर पॉट्स और ये गार्डनिंग का डिज़ाइन दिया गया है, जो कि आपके घर को एक बेहतरीन लुक देने वाला है। उसके बाद ठीक आप यहाँ से एंटर करते हैं, एंटर करते ही आपको ये पोर्च कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। इसका जो डिस्टेंस है और कॉस्टिंग जो है वो मैं आपको पूरा बताने वाला हूं, तो पूरी वीडियो को एंड तक देखना। तो फिर लेफ्ट साइड से जैसे आप यहाँ से देखते हैं, यहाँ से हमने स्टेयरकेस दिए गए हैं और स्टेयरकेस के ठीक नीचे हमने आउटर साइड में एक बाथरूम दिया गया है और उसके ठीक यहाँ पे हमने अंडरग्राउंड वाटर टैंक दिया गया है, जहाँ से आप अपने घर के यूटिलाइजेशन ऑफ वाटर प्रॉपर तरीके से कर सकते हैं। तो फिर घर का इंटीरियर दिखाने से पहले मैं आपको यहाँ पे चारों तरफ से दिखा देता हूँ कि हमारा मॉडल किस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। लेफ्ट साइड की बात करें तो लेफ्ट साइड पे यहाँ पे आपको two windows plus two ventilator यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं। फिर यहाँ पे आपको बैक साइड पे one window plus one ventilator देखने को मिल जाता है और इस साइड पे यहाँ पे आपको टू विंडोज देखने को मिल जाते हैं। तो फिर चलिए मैं आपको इस प्लान का डिस्ट्रीब्यूशन दिखा देता हूँ कि इस मॉडल को हमने किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। तो जैसे ही आप कहीं से भी आके एंट्रेंस करते हैं, यहाँ से आपका एंट्रेंस होने वाला है। ये एरिया जो टोटल होने वाला है ये आपका पोर्च एरिया होने वाला है। उसके साइज आपको 28 फीट 6 इंच बाय 10 फीट में ये आपको देखने को मिल जाती है। फिर से आपको बता दूं, 28 फीट 6 इंच बाय 10 फीट में आपको ये देखने को मिल जाता है। उसके बाद ठीक यहाँ से आपका एंट्रेंस होने वाला है, यहाँ पे आपका लिविंग रूम होने वाला है। लिविंग रूम की साइज जो होने वाली है वो आपको 16 फीट 6 इंच बाय 10 फीट देखने को मिल जाता है। और उसके ठीक फ्रंट साइड पे यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपका डोर होने वाला है। यहाँ से एंटर करके आपको यहाँ पे Kitchen देखने को मिल जाता है। Kitchen की साइज आपको 11 फीट 6 इंच बाय 10 फीट देखने को मिल जाती है। उसके बैक साइड पे यहाँ पे आपको टू टॉयलेट बाथरूम देखने को मिलने वाला है। फर्स्ट की जो साइज होने वाला है हमारा ये बाथरूम होने वाला है। इसके साइज आपको 7 फीट 6 इंच बाय 7 फीट होने वाली है। और जो बैक साइड पे हमने टॉयलेट दिया गया है डब्ल्यू सी, उसकी साइज़ आपको seven feet six inch by five feet देखने को मिल जाती है। और ये जो होने वाला है पैसेज हमारा थ्री फीट सिक्स इंच का पैसेज होने वाला है। और यहाँ पे ये आपको कुछ इस तरह से ये बेडरूम देखने को मिल जाता है। इस बेडरूम की साइज़ हमने 17 feet by 12 feet six inch रखी गई है। काफ़ी बड़ा और शानदार हमने यहाँ पे बेडरूम दिया गया है, जो आप अपने एरिया को अच्छे तरीके से यहाँ पे आपको यूटिलाइज कर सकते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं एक बार। तो फिर चलिए अब मैं आपको थ्री में दिखा देता हूँ कि इसको थ्री में हमारा कैसा मॉडल दिखने वाला है। तो जैसे ही आप यहाँ से एंटर करते हैं, यहाँ से एंटर करते ही आपको यहाँ पे गेट देखना है। गेट एंट्रेंस हमारा फोर फीट का होने वाला है। फोर फीट के एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे एक शानदार पोर्च एरिया आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप अपनी easily two wheeler, four wheeler park कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आपको हमने एक बाथरूम दिया गया है। यहाँ पे इस बाथरूम की साइज आपको five feet by four feet यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाली है। Five feet by four feet का आपका ये बाथरूम होने वाला है। और ये जो स्टेयरकेस है वो हमने यहाँ पे three feet by six feet में यहाँ पे इसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। और ये जो टोटल एरिया होने वाला है ये हमने टेन फीट का रखा गया है। तो उसके ठीक पीछे यहाँ से आपका एंट्रेंस होने वाला है। ये फर्स्ट डोर होने वाला है। डोर से एंटर करते ही आपको ये लिविंग रूम देखने को मिल जाता है। ये लिविंग रूम होने वाला है। इसकी साइज जो है मैंने आपको बता दी गई है और इसका लुक दिखा देता हूँ मैं आपको। कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलने वाला है। चारों तरफ से यहाँ पे दिखा देता हूँ। टॉप साइड पे, मैं बैक साइड पे भी आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो फिर इसका जो लुक होने वाला है वो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। उसके ठीक यहाँ से आपका ये डोर होने वाला है। यहाँ से डोर से एंटर करते ही आपको ये Kitchen देखने को मिलने वाला है। Kitchen में फ्रंट और राइट साइड पे हमने दो विंडोज दिए गए हैं। फ्रंट साइड वाला विंडो जो है वो four feet by four feet का और यहाँ पे five feet by three feet में हमने इस विंडो को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। और ठीक बैक साइड पे यहाँ पे आपको टू सेपरेट टॉयलेट बाथरूम देखने को मिलने वाले हैं। बड़ी साइज के हैं। यहाँ पे आपको अच्छे से प्रॉपर तरीके से साइज का हमने यूटिलाइज किया गया है। और ये जो साइज जो है मैंने तो आपको बता दी है। और यहाँ पे बैक साइड पे आपको ये बेडरूम देखने को मिल जाता है और बेडरूम का जो लुक होने वाला है वो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। तो चलिए मैं आपको मॉडल फिर से दिखा देता हूँ और कॉस्टिंग की बात करते हैं कि हमारे इस मॉडल को बनाने के लिए कॉस्टिंग कितनी लग सकती है। तो फिर जैसे आप फ्रंट साइड से देख रहे हैं ये मॉडल हमारा ऐसा होने वाला है। और कलर कॉम्बिनेशन की बात करें तो यहाँ पे हमने हमारे हिसाब से कलर कॉम्बिनेशन दिया गया है। आप अपने हिसाब से कलर कॉम्बिनेशन देके और भी बेहतर इसको कर सकते हो। तो फिर जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया हमारा जो मॉडल होने वाला है thirty feet by thirty five feet का होने वाला है। Thirty feet by thirty five feet. तो फिर टोटल जो स्क्वायर फीट होते हैं one thousand fifty square feet होने वाला है। और इनके चलिए हम मान लेते हैं कि पुणे जैसे एरिया में अभी जो मटेरियल प्लस लेबर चार्ज होने वाला है वो 1200 से 1800 तक चालू है। तो फिर चलिए हम 1200 इंटू 1050 करते हैं। तो फिर इस घर को बनाने के लिए इस घर को बनाने के लिए आपको लग सकते हैं लगभग या आसपास आप बोल सकते हैं ट्वेल्व लाख सिक्सटी थाउजेंड, बारह लाख साठ हज़ार आपको इस घर को बनाने के लिए लग सकते हैं। और वो भी डिपेंड करता है आप किस एरिया में क्या रेट चालू है और किस टाइप का मटेरियल आप यूज़ करते हो, ये वेरी कर सकता है, अप्रॉक्स में आपको बता रहा हूँ। तो फिर ये था हमारा आज का मॉडल, और अगर आपको हमारे मॉडल और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम home design related video daily लाते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, and thanks for watching ShreeV Home Plan.